नमस्कार, MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। नवजात बेटी को पैकेट में बांधकर झाड़ियों में फेंका। देखेंगे विस्तार से, बढ़ते अगली खबर की तरफ। तमंचा कारतूस के साथ पुलिस के हत्थे चढ़ा युवक। देखेंगे विस्तार से, बढ़ते अगली खबर की तरफ। कामठी में दिन दहाड़े एक दशमलव पच्चीस लाख की चोरी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। नवजात बेटी को पैकेट में बांधकर झाड़ियों में फेंका, चार दोस्तों ने बचाई जान, अस्पताल में भर्ती। जी हाँ, राजस्थान में कड़ाके की सर्दी में कोई निर्दयी नवजात को झाड़ियों में फेंक गया। नवजात की रोने की आवाज सुनकर रह टहलने निकले चार दोस्तों ने नवजात की जान बचाई। कंटीली झाड़ियों के बीच मासूम एक पैकेट में पड़ी थी। जी हाँ, जिसके बाद बड़ी मुश्किल से बच्ची को निकालकर अस्पताल पहुंचाया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बाड़मेर में बलोतरा शहर में चार दोस्त मुकेश कुमार, मंगीलाल, प्रकाश कुमार, राजू कुमार सुबह मॉर्निंग वॉक पर निकले थे। जी हाँ, तभी रेलवे स्टेशन से गुजरते समय नवजात के रोने की आवाज आई थी। मुकेश ने बताया कि हमने इधर उधर ढूंढा, बबूल की झाड़ियों के बीच एक पैकेट में पड़ा था। उसे खोला तो उसमें से पुराने कपड़ों और शॉल में लिपटी हुई बच्ची निकली। जी हाँ, दोस्तों का कहना है कि हम समय पर नहीं पहुंचते तो मासूम को कुत्ते और सुअर खा जाते। हम बच्ची को लेकर सड़क पर आए तो लोग कहते कहने लगे फेंक दे वरना फंस जाएगा। हम बच्ची को राजकीय नाइट नाइटा हॉस्पिटल ले गए, वहां पर भर्ती करवा दिया। वहीं अस्पताल में नवजात को भर्ती कराया गया। डॉक्टर ने बताया कि नवजात का शरीर काफी ठंड था, फिलहाल उसकी तबीयत ठीक है, वार्मर में रखा गया है। मासूम का जन्म दस पंद्रह घंटे पहले ही हुआ था। पुलिस ने जांच की शुरू कर दी है। तमंचा कारतूस के साथ पुलिस के हत्थे चढ़ा युवक। जी हाँ, रानीपुर कोतवाली क्षेत्र में तमंचा लेकर किसी वारदात को अंजाम देने के फिराक में घूमता हुआ एक युवक पुलिस के हत्थे चढ़ गया। पुलिस ने आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्ज कर आरोपी को जेल भेज दिया गया है। पुलिस के मुताबिक शनिवार की रात औद्योगिक चौकी प्रभारी अरविंद रथ डी टीम के साथ गश्त पर थे। जी हाँ, तभी मुखबिर से सूचना मिली कि एक युवक तमंचा लेकर घूम रहा है। पुलिस ने लिप्टिस के बाग में गैग गैस प्लांट के सामने खड़े युवक को पकड़ लिया। तलाशी लेने पर उसके पास से एक तमंचा और एक कारतूस बरामद हुआ। जी हाँ, कोतवाली प्रभारी रमेश सिंह तनवार ने बताया कि बुदून कुमार निवासी ग्राम तिरसी, थाना रामगढ़, जिला पटना, बिहार व हाल फिरोज का मकान जमालपुर खुर्द रानापुर के तमंचे के साथ गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि आरोपी किसी वारदात को अंजाम देने के लिए के फिराक में था। सट्टे की खाईबाड़ी में एक गिरफ्तार। जी हाँ, नगर कोतवाली पुलिस ने सट्टे की खाईबाड़ी करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी के कब्जे से सट्टा पर्ची और पाँच दो तीन जीरो पाँच हजार दो सौ तीस रुपए की नकदी बरामद हुई। कोतवाली प्रभारी भावना कैंथौली ने बताया कि गणेश घाट के पास पुल के नीचे से जसवीर सिंह निवासी कुंज कुंड गली खड़बड़ी हो के सट्टे की खाईबड़ी करते गिरफ्तार किया गया है। कामठी में दिन दहाड़े एक दशमलव पच्चीस लाख की चोरी। जी हाँ, शहर के कादर झंडा परिसर में चोरों ने एक मकान में प्रवेश कर एक लाख पच्चीस हजार रुपए नगद व पर हाथ साफ कर दिया। ये वारदात रविवार की सुबह सवा ग्यारह बजे उजागर हुई। जी हाँ, शिकायतकर्ता शेख इमरान सुबह काम पर गए थे। उसकी पत्नी बच्चे को लेकर सुबह करीब साढ़े दस बजे अस्पताल गई थी। कुछ देर बाद लौटने पर घर में चोरी की बात पता चली। जूनी कामठी थाने के पुलिस निरीक्षक जितेंद्र ठाकुर सहकर्मियों के साथ मौके पर पहुंचे। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाइक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हो। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हो W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त तो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.